ये वीडियो सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनका किसी वजह से एग्ज़ाम अच्छा नहीं हुआ या एग्ज़ाम में उनका नंबर अच्छे नहीं आ पाए। तो ये लाइन सुनिएगा, संदीप द्विवेदी जी ने ये बनाई है कविता, बहुत ही ज़बरदस्त है और आपको एक बार ज़रूर सुनना चाहिए और रोज़ सुनना चाहिए कि नाम एक बतलाओ मुझको आसानी से मिला हो जिसको, नाम एक बतलाओ मुझको आसानी से मिला हो जिसको, जीत का अपना ढंग रहा है, पथ मुश्किल के संग रहा है। अब है मुश्किल तो है मुश्किल, यो डरने से कुछ होता है क्या? जो नहीं हुआ फिर हो जाएगा, यो रोने से कुछ होता है क्या? तो कृपया आपका एग्ज़ाम नहीं हुआ तो उसका ये मतलब नहीं, बहुत सारे बच्चे ऐसा मैसेज कर रहे हैं कि पेपर अच्छा नहीं हुआ, ऐसा हुआ वैसा हुआ, तो ये लाइन बार बार सुनिएगा। यार एक दिन में कभी कुछ होता, आपने कोई ऐसा आदमी सुना? मैं आपको एक ऐसे आदमी के बारे में बता सकता हूँ कि उनतालीस साल तक बारह बार उसने इंटरव्यू लगातार दिया, बारह बार। तो सिर्फ ये कह देना कि वो आदमी तेज़ नहीं था, गलत है। उसने अपनी मेहनत में कोई कसर नहीं छोड़ी, लेकिन उसका बारह बार पीसीएस इंटरव्यू में नहीं हुआ। फाइनली उनतालीसवें साल में वो फाइनली एसडीएम बना, अभी ज्वाइन है, अभी ज्वाइन कर चुका है। तो ये दिमाग से निकाल दीजिए। फ़र्क सिर्फ एक बात से पड़ता है कि आपने तैयारी नहीं छोड़ी। ये बात याद रखिएगा। आपका सिलेक्शन मैं लिख के आपको दे सकता हूँ कि एग्ज़ाम में ज़रूर होगा, कन्फर्म, चाहे वो कोई भी एग्ज़ाम हो ज़रूर होगा। बस आपसे एक चीज़ वो कहता है, चाहे कैसी भी स्थिति हो जाए, चाहे कितनी बार भी ख़राब हो जाए पेपर, लेकिन कोशिश करते रहो। आप छोड़ो ना, तैयारी मत छोड़ो, लगातार आप उन, मैंने ये अपनी कहानी नहीं, मैं लोगों की कहानी बता रहा हूँ जिनको देख के मैं रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उनतालीस साल का एक आदमी बारह बार पीसीएस इंटरव्यू देने के बाद फेल होता है और उनतालीसवें साल में एसडीएम बनता है। ऐसे भी लोग यहाँ पे हैं। तो बहुत बड़ी चीज़ नहीं है इस दुनिया में, सिर्फ मतलब इस बात से पड़ता है कि आपने कोशिश छोड़ दी, आप पहली दूसरी बार में ही हार गए कि अब जीवन में कुछ नहीं है। मेहनत करिए, एक बार फिर से कोशिश करके देखिए। मैंने फिर से कहा, याद रखिए, जीत का अपना ढंग रहा है, पथ मुश्किल के ही संग रहा है। कोई भी ऐसा दुनिया में आदमी नहीं जो आसानी से कोई भी चीज़, बड़ी चीज़ पा जाए। ठीक है, ज़रूर सोचिएगा।